तो स्वागत है इस देश के सभी Defense Experience Candidate का DCD Defense Academy के YouTube चैनल पर जैसा कि हम सभी को बता है कि RMS का Online Notification जारी हो चुका है 18 September से उसकी Registration Process स्टार्ट हो गई है तो आज की इस वीडियो में हम यह देखेंगे कि RMS के Form को हमने कैसे बरना है और जो हम उस फोन को Fill Up कर रहे हैं तो उस टाइम हमें किन-किन पॉइंट के उपर ध्यान रखना है क्योंकि इस बार को Special Instruction Mention की गई है अगर आप उसको Follow नहीं करते हैं तो Without किसी भी Information के आपके जो RMS का Form है उसको Nail Void कर दिया जाएगा तो करना क्या है सबसे पहले आपने हम सबसे पहले जाएंगे www.rmsbangalauru.edu.egc.pe हम website पे जाएंगे जहांपर जैसे आप खोलोगे तो आपके पास यह portal open हो जाएगा तो सबसे important point देख सकते हैं कि आपको क्या है कि candidates can apply common examination test दो जारते only on website ठीक है और क्यों कर सकता है कि only one application should be submitted by one candidate यह मैं आपको point बताना जा रहा हूँ कि एक candidate एक ही बाहर कर सकता है बाहर बाहर नहीं कर सकता तो उसको reject कर दे जाएगा तो यह points आपने बिल्कुल ध्यान से पढ़ने है और जब यह points पढ़ने के बाद आपने यहाँ पर agree करके submit कर देना है then उसके बाद यहाँ से आपको process start होता है कि हमें registration process start कैसे करनी है अगर आपको prospect download करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं registration process आप यहाँ से start होगा यह point आप यहाँ पर check कर सकते हैं कि कहां कहां के लिए है चेल, अजमेर, बैल, गम, बैंगलोरू, और दोलपूर के लिए है क्या-क्या आपके पास point है क्या-क्या आपने चीज़े ध्यान में रखनी है यह चीज़े आपको बिल्कुल पढ़नी है आप देख सकते हैं कि 18 सितंबर से 18 अक्तूबर आपकी last date है process की तो अगर हमको registration करना है तो कैसे करना है हमें registration process पर जाना है जैसे आप click करेंगे आपके पास again यह portal open हो जागर जिसमें आपके पास चीज़े mention है कि कक्षा 6 के लिए केवल लिड़कियां चात्रा केवल फिर 6 के लिए विदिन कर सकती है उसके बाद अगर आपको important instruction यहां भी दे रखी है यहां से भी आप पढ़ सकते हैं कि आपको क्या कर document की requirement रहेगी scan copy of category certificate अगर कोई बंदा category wise apply कर रहा है तो 5 MB से उसकी ज़्यादा नहीं होने चाहिए scan copy of date of birth की होने चाहिए scan copy of photograph जो भी आप उसमें photograph और signature अप्लोड करेंगे उसकी आपके पास किस format के अंदर होनी चाहिए JPG, JPG, PNG इन format के अंदर होनी चाहिए इसके लाबा नहीं होनी चाहिए payment detail का ध्यान से अपना है fill the compulsory field जिनके ओपर star लगा हुआ है वो points आपके mandatory हैं वो आपको ध्यान से fill up करने है mention all five different choice of school आपको choice wise अपने centers allocate करने की आप सबसे पहले किसमें आप apply करना चाहते है जैसे कि आपको पता कि 5 center है ये आप किसको preference देना चाहते है तो preference wise आपने हाँ पर fill up करना है उसके बाद give complete postal address ध्यान से उसके बाद upload all scan documents please upload clear and visible photos होना चाहिए ये नहीं होना चाहिए कि blur signature हो रहे है blur photo हो रहे है ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए तो ये points आपने बिल्कुल ध्यान से पढ़ने है ठीक है? category description अगर आपको चाहिए तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि किस category wise क्या क्या process रहने वाला है आप देख सकते हैं category code भी दे रखे हैं JCO, OR के लिए दे रखा है उसके बाद JCO, OR and OBC में क्या category है JCO, OR, SC के लिए क्या क्या process है तो यहाँ से आप जिस भी category के अंदर fill up कर रहे हैं वो category आप यहाँ से बिल्कुल ध्यान से चीज़े पढ़ सकते हैं जब आपकी यह जब बिल्कुल clear हो जाएगा तो उसके बाद आपने अपनी process को start करना है सबसे पहले आपने क्या करना है अपनी class को select करना है जिस भी class में आप fill up करना चाते हैं तो class 6 में आप fill up कर सकते हैं या अगर आप class 9 में जादना चाते हैं तो class 9 में fill up कर सकते हैं gender select कीजिए male जैसे कि आपको पता है कि 6 के लिए सिर्फ लड़किया 6 में सिर्फ लड़किया अप्लाई करेंगी 9 में नहीं अप्लाई करेंगी उसके बाद अपना यहां पुरा नाम दे आप दे सकते हैं की लैट से आपने अपने नाम दे दिया ठीक है दन उसके बाद आप यहां पर अपनी email ID आप दे सकते हैं तो जैसे ही आप अपनी email ID और phone number को enter करेंगे आपके registration mobile number के message आएगा जहां पर आपका registration और आपके पास आपका password आजाएगा और आपकी ऐसी detail जाएगी कि student registration form ठीक है उसके बाद आपकी पुरी detail यहां पर आजाएगी जिसको अगर आप edit करना चाहें तो edit भी कर सकते हैं और category की आप जैसे आप JSU की category है आपकी kill action के अंदर category है civil officer की category है तो उसके बाद आप यहां पर अपनी पुरी की पुरी detail ऐसे आप अपनी कोई भी जो भी आपकी required category है उसके अदर आप यहां पर जाकर उसको डाल सकते हैं तो उसके बाद अपनी date of birth डाल सकते हैं जो भी required आपकी date of birth रहेगी तो ठीक है देन उसके बाद आप यहां पर पूरा क्या पूरा डीटेल आप ने यहां पर पढ़ सकते हैं आपका फादर ने मदर ने अधार काड के जो भी है अप्लिकेंट का अधार काड है तो वो देन आपके पास आपका क्या एड्रेस अरने वाला है चैट पिन कोर उसकी इक्जाम सेंटर जो भी आप मैं ने आपको बताया था कि आपकी अपने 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 हैं कि अपने आसेंटर आपका करना हैं यह फर्स चैनल कर रहे कि यह फ्रस्ट जेटार की तर पान्चों के अंदर सी जो भी आपकी preference रहेगी वो यहाँ पर आपने fill up करनी है then उसके बाद other select hospital जहाँ पर आपका medical का रहने वाला है upload यहाँ पर आपने document upload कर देनी है जिसका size आपका 5 MB के nearby होना चाहिए then उसके बाद जब जब आप सब कुछ fill up कर दोगे then उसके बाद form को fill up करते हैं तो जो main important चीज़े हैं आपकी कि आपका register mobile number और आपकी email id proper होनी चाहिए क्योंकि जो भी further communication होगा जो भी update होगी वो आपकी उसी email id और phone number पे होगी so I hope जो आज की important information मैंने आपको दी है कि RMS को form को fill up करते हैं आपको help out जुरूर करेंगी so इसी type की latest और important information के लिए आप हमारे channel DC Defense Academy को subscribe करें next video में फिर मिलेंगे दुबारा कि चीज़ेंपोइंट आपडेट के साथ till then thank you जैहिन जै भारत